नमस्क्राइब दोस्तों कैसे हैं आप लोग? 26 दिसंबर 2022 के डेली दाहिंदू एडिटोल डिसक्रिशन में आपका स्वाकत है 6 इंपॉर्टे डिटोल्स हैं कौन-कौन से हैं एक तो कमल हसन साब का लिखा हुए एक आर्टिकल है यहां पर यह राहुल गांदी जी की भाराज चोड़ो यात्रा को सपोर्ट कर रहे हैं इसके बारे भी हाँ बात करेंगे फिर इसके साथ-साथ IPL में रिसेंट्ली आॉक्षन हुए हैं 160 करोड में लगबग 80 प्लेयर्स हो खरीदा गया है तो यह न्यूज है इसको एक पर देख लेंगे फिर भाई प्रधान मंतरी खरीब कल्याण अन्योचना को continue नहीं किया गया है लेकिन पब्लिक डिस्टिबिशन सिस्टम के अंतर जो subsidized food grains दिये जाते थे इनको free कर दिया गया है तो इससे क्या cost string होगी सरकार की सरकार का target यहाँ पर क्या है यह सब चीज़ों को समझेंगे उसके बाद constitutional silences यह particular article है constitution के बनते वक्त article 200 के अंदर यह clarify नहीं किया गया कि governor कब तक अपने पास राज सरकार दोरा भीजे के bill को pending रख सकता है तो इससे एक problem हुई है इसके बारे में आप बात की गई है forest rights heritage convention से related एक article है और online gaming से related एक article है तो यतने articles मैं आपके साथ discuss करने वाला हूँ इसके बाद लगबग 10-10 बजे तक आपको जो current affairs की वीडियो है वो भी वेनीज से available करवा देंगे मैं यहाँ पर editorial आपके साथ बहुत detail में discuss कर रहा हूँ तो भाईया आई यात्रा as darning material to repair India's clashes देखे कमल हसन साब यहाँ पर यह बोल रहे है कि भाई देखे कि the Hindu के editorial में बहुत सारे talented लोग articles लिखते है बट चुकि यह बहुत साथ talented नहीं है हाँ, एक artist है एक entrepreneur है, एक school dropout है पर फिर भी एक idea देना चाहते है क्या idea दे रहे है यहाँ पर कमल हसन साब यह बोल रहे है कि जितना हमारे देश के लिए आजादी के लड़ाई ज़रूरी थी ना उतना हमारे देश के लिए हमारा समविधान भी भावजाता ज़रूरी है समविधान के respect में जो discussion हुआ था जब हमारा समविधान बन रहा था 1946 में constitutional assembly बनी थी उसके बाद जो freedom fighters थे जन्होंने देश के लिए अपनी जान दी जो लड़ रहे थे लगातार उनके ideas भी सुने गए यहाँ पर फिर जो दूसरे experts थे जो कि representatives थे इंडिया के constitutional assembly के अंदर वो भी अपने idea यहाँ पर दे रहे थे और खास बात दोस्तों यहाँ पर यह थी कि जो constitution में आनने वाले लोग थे वो qualified lawyers थे इन qualified lawyers के पास एक firm grounding थी legal reasoning theory में उनको बाकी constitution के बारे में बहुत कुछ पता था तो basically Indian Republic की क्या जरूरतें थी उसके बारे में उनको idea था उन्होंने उन सारे ideas को कहीं न कहीं document किया खास बात यह थी कि यह जो particular constitution बन रहा था वो पुराने ख्यालों को ध्यान में रखते हुए भी आगे आने वाले young Indian democracy के बारे में सोच आ था और उसके सासा जैसे जैसे Indian democracy मैचूर होगी उस हिसाब से चीज़ें वो device कर रहा था लेकिन खास बात दोस्तों यहाँ पर यह है कि किसी भी country के evolution के साथ साथ उसकी requirements भी बदलती है और उन requirements को बदलने के लिए constitution के अंदर revisions और amendments भी उतने जादा ज़रूरी है और यह amendments बिना किसी बायस के दिये जाए पूरी neutrality के साथ किये जाए वो बहुत ज़रूरी है तो भले ही जो founding fathers का रास्ता था वो सही था लेकिन आज की रेट में कहीं ने कहीं वो रास्ता बदल रहा है ऐसा कुछ बोल रहा है कमल हसन साब कमल हसन साब बोल रहा है कि यह एक political centrist है हाना कि आज की डेट में political centrist को बहुत सारे लोग opportunism भी भोलते है देखें हमारे देश के अंदर दो प्रकार की ideology एक तो right wing ideology एक left wing ideology इस समय पे BJP को right wing ideology का representative समझायाता है और कही न कहीं moist और कुछ हद तक Congress को left wing ideology का हाना कि बहुत सारे political functionary अपने आपको कही न कहीं political centristism का representative मांगते है मतलब ना वो पूरी तरीके से right wing को follow करते है ना पूरी तरीके से left wing को follow करते है तो कुछ इस ब्रकार की बात कर रहा है कमल असन साब कि हाँ भई हम इसी centristism की बात कर रहा है जिस centristism में बुद्धा का जो धम पदा नाम the way of truth का जो lesson है या फिर थिरू कुरल नदावू का जो equipoise का lesson है या अदवैत का जो non-dualism का lesson है इस centrist philosophy के साथ आगे बढ़ना चाहता हूँ मैं और इसलिए मैं कॉंग्रिस की भारत जोड़ो यात्रा को जोईन करना चाहता हूँ जो कि कहीं न कहीं भारत जोड़ो यात्रा कुछ ऐसे सिधानतों के अगेंस लड़ाई कर रहे हैं जो की गड़बड़ हो गया है जैसे इस प्रकार से GST को तेजी से इंप्लिमेंट किया गया डी मोनेटाइशन का जो डेबैकल हुआ आज की डेट में कास्ट और कम्यूनल आधार पे जो लड़ाईयां बढ़ती जा रही है अभी के लिए citizens का right to information का जो right है वो थोड़ा affected है जुडिश्री एक्जिक्यूटिव में राई चल ले ही लगाता है एक्जिक्यूटिव जुडिश्री के उपर रिज़ाम लगाता रहता है कि तुम कॉलाईजियम सिस्टेम से थूरू अपांट्मेंट गलब तरीके से कर रहे हो तो इस कंटेक्स्ट में कमल असन साब ये बोल रहे है कि कहीं न कहीं राहूल गांदी की जो भारत जोड़ो यात्रा है वो थोड़ा बहुत इंडिया को रियालिटी की तरफ लेके जाती है और इसलिए मैं इसको जोइन करूँगा इंद्रा गांदी की के अंदर तो इस कंटेक्स में कमल असन साब अपने आपको पॉलिटिकल न्यूट्रल स्पेशलिस्ट की तरफ दिखा रहे है और ये बता रहे हैं कि हाँ इस समय पे देश को सही रास्ते की जरूँद है कहीं न कहीं एक सेल्फ रिलाइज़ेशन की जरूँद और वो सेल्फ रिलाइज़ेशन राहूल गांदी की भारत चोड़ो यात्रा को जोइन करके मिल जाएगा तो कुछ इस पकार की बाते हैं यहां पे बोल रहे हैं एक तरीकी का पॉलिटिकल आर्टिकल है वो अपना पॉलिटिकल व्यूपॉंट दे रहे हैं आगे बढ़ते हैं तो अगर अब तक आपने वीडियो पे लाइक का बटन नहीं दपाया तो ज़रूर दपाईए चैनल के इंगेजमेंट के लिए इसको शेर और सबस्क्राइब जरूर करें जितना तब शेर और सबस्क्राइब करेंगे उतना ज़्यादा यूटिब के अल्गरिथम इस बर्टिकलर वीडियो को प्रमोट करेगी तो बीच बीच में याद दिला देता हूँ देखे क्या है कोचे में इंडन प्रिमेर लीग का और इस पर्टिकुलर मीनी आॉक्षन में जो इंग्लेंड का सैम करन नाम का प्लेयर है न इसको पंजाब किंग्स ने खरीदा है साड़े अठारा करोन रुपए में 18.5 करोन में मैमत अमांट है ये सोचना में मुश्कल इतना बड़ा मांट है ओके मुंबई इंडनेस खरीदना चारा था सैम करन को मुंबई इंडनेस नहीं खरीद पाय तो मुंबई इंडनेस ने ऑस्ट्रेलिया के कैमरन ग्रीन को खरीद है 17.5 करोन रुपी में चिननाई सुपर किंग्स को लीड करेंगे अमेस धोनी चिननाई सुपर किंग्स ने बेन स्टोक्स को खरीद है 16.25 करोन रुपी तो अपने आपने आप में आप देखो तो ये एक एक प्लेयर के उपर 17 करोन अपने आप में बहुत बड़ा वांट है जिब शुरू आता आप आप एल तो पुरी टीम में बोली लगती थी 20 करोन गी अब अकेले एक प्लेयर को साथ 18 करोन दिये जा रहे हैं और कहीं न कहीं ये प्लेयर कुछ वो प्लेयर से हैं जो रिसेंटी उन्हें परफॉर्म भी तगड़ा किये हैं जदातर जो प्लेयर की डिमांड जदा नजदा नजदा आई है तो अपने फॉर्मेटिव एर के रिस्पेक्ट में आई पेल आज को इतना पैसा ओड़ा रहे हैं टोटल असी प्लेयर के उपर 167 क्रोड रुपे खर्च किये गए अभी जो कोची में एक शाम को ये जो ओरॉल आउक्शन हुए हैं बहुत सारे प्लेयर्स ने अपने प्लेयर्स को रेटेन किया है गुजरा टाइटेंस लखनो सूपर जाइं के कैपिटन है और सिंगल बैट्स में ने इनको भी यहाँ पर खरीदा गया है चिन्नहीं में ऐसा बताया जा रहा है कि हो सकता है कि MS धोनी की बजाए अब यहाँ पर जो कैप्टेंसी है वो बेंड स्टोक्स के पास आ जाए फिर अजींदर जड़ेजा को नहीं रख रहे थे लेकिन रवीन जड़ेजा को रखने के लिए बाकी चिन्ने की टीन ने बवाल किया तो उसको रख लिया है यहाँ पर तो कोज इस प्रकार की बात हैं दोस्तों मत अब यह बताया जा रहा है कि astronomical amount of पैसा खतम किया जा रहा है असी प्लेयर्स को खरीदने के लिए रेटेन करने के लिए 167 क्रोड रुपे निकल गए हैं फ्रेंचाइजी ओनर्स की जेब से तो अपने आप में IPL की जो commercial utility है वो अभी भी बरकरार है बहुत हर्त तक बरकरार है ठीक है भी कहा जाता है अगले आर्टिकल पे प्रध्यान मंतरी गरीब कल्याण अन्योजना अपरायल 2020 में शुरू हुई थी 31 दिसंबर 2020 को बंद हो जाएगी बीच में कुछ समय के लिए बंद रही थी पर जदातर अगर आप देख सकते हो प्रध्यान मंतरी गरीब कल्याण अन्योजना का लॉजिक जो सबसे एक्स्ट्रीम पूर लोग है सबसे जाथा जो गरीब लोग है उनको बोड़ी मज़द मिलिये और कही न कहीं भारती जन्ता पार्टी ने इस पर्टिकुलर स्कीम के चलते एलेक्शन भी जीते हैं उत्तरप्रदेश केलेक्शन बताया जा रहा है कि बीजेपी ने जुजीता है उसमें पड़ी वजय यह पर्टिकुलर स्कीम थी फिर जो 35 केजी का फ्री फूड गेंस अन सुरी 35 केजी का जो फूड गेंस सबसीडाइज रिच्ट पर अंतियोद्य अन योजना वाले कार्ड डूर्टर्स को मिलता था है यह पूरा फ्री हो जाएगा मतलब अन्तियोद्य अन योजना और पब्लिक डिस्टिबिशन सिस्टम के अंदर जो पहले सबसीडाइज फूड गेंस मिलते थे उनको एक साल के लिए सरकार ने पूरी तरीके से फ्री कर दिया है तो भले सरकार ने प्रधान मंत्री करीब कर लिए अन योजना को यहाँ पे ओवराल खतम कर दिया है लेकिन अधर सेम पॉइंट ऑफ टाइम उसको खतम होने के लिए अलावा जो सबसीडाइज फूड रेंस हैं उनको भी यहाँ पे फ्री किया है सरकार ने लेकिन मैं आपको एक चीज बता दू यहाँ सरकार ने बहुत प्रॉपर दिमाग के साथ गेम चलाए देखिया अब चावल है अभी चावल तीन रुपए प्रती केजी सबसीडाइज डेट पे मिल रहा है अब इस तीन रुपए प्रती की अगर चावल का अगरा मार्केट देखोगे तो 18-20 रुपए होगा अब है 18-20 रुपए में से अरड़ी 15-70 रुपए का तो सबसीडियूट है रही दी सरकार तीन रुपए प्रती की इजी जो लोगों की जेब से निकला था वो और सबसीडियूट हाली सरकार ने तो मतलब टोटली फ्री ओफ कॉस्ट पीम करोड रुपिया एलोगेट किया है एक और वाद बता दू नैशनल फूट सीक्योर्टी एक्ट हमारे देश की लगबख सरसट परतिश्य जनता को कवर करता है 75 परतिश्य जनता गाओं में 50 परतिश्य जनता अर्बन इलाकों में लेकिन कुछ ऐसे राज हैं तमिल नाडु जै अभी कले ऐसा बताया जा रहा है कि केंदर की सरकार देगी तो मतब केंदर की सरकार की तरफ से राजी की सरकारों को इस फूट डिस्टिबिशन स्कीम में थोड़ी बहुत मदद मिल जाएगी अब एक और जो कैज यहां पर बताया जा रहा है नाशनल फूट सिक्यूरिटी एक्ट के अंदर पूरेस्ट ऑफ दपूर को टारगेट किया जाता है लेकिन पॉइंट यह है कि टारगेटिंग कभी भी सही नहीं हो सकती खासकर तब जब हम 2011 के सैंसस के हेसाफ से टारगेट कर रहा है देखिर्शे अपने आपने में बहुत पर्फेक्ट एक्सरसाइज physique नहीं है बात हो जाएगी है। यह बात यहां पे अंड में बताई जारी है। चले एगले आर्टिकल पर आ जाते हैं। Constitutional Silences Unconstitutional Inaction। किसने लिखा है मुकंद पी उनी साहब निस आर्टिकल को लिखा है सुप्रीम कोट में क्या बोल रहे हैं। इनका यह बोलना है कि हमारे समविधान में जो वन ऑफ दा बिगेस्ट गलती है वो है आर्टिकल दोसों के अंदर इस बात को क्लियर नहीं करना कि गवर्नर कब तक डेमोक्रेटिकल अलेक्टिट गॉवर्नेंट के बिल को पेंडिंग रख सकती है। दीखे यह एक ऐसा टॉपिक है तो जो घूम फिर के हमारे सामने आता ही रहता है। जब सम्विधान बनाया गया था हमारी कॉंस्टिटुएंट असेंबली के द्वारा तो हमारे फाउंडर्स ने कुछ डिलिबरेट गैप्स छोड़ दिये थे। ऐसे गैप्स जो फ्यूचर पारलेमेंट मॉडिफाई करेगी और कॉंस्टिटुशन को बतल देगी इन अकॉ द्वारा भेजे गए बिल्स पे एसेंट देने के लिए आज की डेट में बड़ा मुद्दा है ना भाई लेजिसलेटिव इसेंबली बिल पास कर देती लेकिन गवर्नर उस बिल को अपने पास पेंडने ही रखता है फॉर एक्जामपल तमिल नाडू प्रोहिबिशन ऑफ इस पर्टिकुलर बिल को लेकि आज पूरा का पूरा आर्टिकल है ओवरॉल आज के एडिटोरल में इस आर्टिकल को भी डिसकस करेंगे तो यह एक ऐसा पर्टिकुलर बिल है तमिल नाडू के इंदर जिसको रूलिंग पार्टी और अपोजिशन पार्टी दोनों में ओर्टिकलर बिल में बदलने के लिए बिल इंटर्डिूस किया तमिल नाडू की सरकार ने ओवरॉल उसको तमिल नाडू की असे पास काया वो पहुंचा गवर्नर के पास गवर्नर ने उस पे साइन नहीं किये उसके चलते इस पर्टिकुलर ऑनलाइन गैंबिलिंग को तरीके से इनफोर्स रखने वाला ओर्डिनेस जो था वो नमबर में लैप्स कर गया उसके साथ अगर आप देखो तो केरला में केरला लोक आयुकता अमेंडमेंट बिल दो हजार बाईस ये पेंडिंग पढ़ा हुए तमिल नाडू में 20 ऐसे बिल्स हैं जिनके उपर गवर के लगबग की जब कॉंस्टिट्वेंट एसेंबली में ओवरॉल आर्टिकल 200 के ओपर डिसकेशन चला था। कॉंस्टिट्वेंट एसेंबली में प्रोफेसर शिबन लाल सकसेना ने बोला कि भाया कोई टाइम लाइन आपने क्यों नहीं प्रिसक्राइब कि है गवर्नर के एक्ट करने के लिए 1962 में केस हुआ पूरो शोथानम नामदिरी फरसे स्टेट ऑफ केरला इस पे सुप्रीम कोर्ट की कॉंस्टिटूशन में बोला कि भाय ये बात बिलकुल सही है कि कॉंस्टिटूशन ने गवर्नर को कोई भी टाइम लिमिट नहीं दी है बिल्स पे सेंट देने के लिए लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि गवर्नर इस बिल को पेंडिंग रुख सकता है कि आज तक कभी भी सुप्रीम कोर्ट में बहुत डीटेल में exhaustively इस बात पर discussion नहीं किया है कि गवर्नर क्या बिल्स के उपर indefinitely बैट सकता है और नहीं बैट सकता है and that president or governor can act only in harmony with their council of ministers मतलब overall council of ministers में केंदर ने law पारित किया और प्रेजडेंट उस law को पास करें ये ज़रूरी है उसी प्रकार से राज्य केंदर council of ministers ने ये मानलो राज्य की सरकार ने कोई bill पारित किया कोई law पारित किया तो उसको governor emergency basis पे मतलब emergency नहीं ये proper technical time line के सबसे approval दे जरूरी है अगर governor ऐसा नहीं कर रहा है मतलब governor overall unconstitutional गलत तरीकों से लोगों की will को subword करने की कोशिश कर रहा है और हम इतना हमारे समविधान की federal ethos को हट कर रहा है जो कि अपने आप में गलत होगा constitutionally abhorrent है बिल को ascent देने में delay cause करना एक arbitrary exercise है जो कि constitutionally abhorrent है ये यहाँ पे बताया जा रहा है तो भाई ये जो governor यहाँ पे राज जी की सरकार दोरा पारेद बिल्स को pending रखके बैठ जाते हैं delayed रखते हैं एक तो इस बात को point out किया जा रहा है उसके सासर एक और मुंदा यहाँ पे उठ रहा है पतलब कई बर क्या होता है कि राज जी की जरकार ने बेल पास कर दिया वो पहुचा गवर्नर के पास गवर्नर ने उसको प्रेजिट को रफर कर दिया अब प्रेजिट के पास पढ़नी पढ़ा हुआ जैसे तमिल नाडू ने पास किया है नीट बिल अब ये नीट बिल बहुत समय तक तमिल नाडू के गवर्नर आर न रवी ने अपने पास पढ़नी रखा माई दो हजार बाइस में आर न रवी ने इसको रफर कर दिया प्रेजिट को तब से प्रेजिट के पास पढ़नी गे हाला कि प्रेजिट अगर मागलो वापस बेजता है रथ कंसिड़ेशन के लिए तो राजी की सरकार चे महीने के अंदर रथ कंसिड़ेशन करेगी लेकिन प्रेजिट के ओपर किसी भी प्रकार की कोई बाउनडेशन नहीं है कि President को किते समय में Governor दोरा भेजे काई Bill को Assent देना है या Reject करना है या वापस Reconsideration के लिए भेजना है ये कहीं में भी नहीं लिखा है तो फिर Reforms की यहां पर बात की गई एक Consultation Paper रेलीस किया गई जिसका Title था Institution of Governor Under the Constitution Consultation Paper किसका था Justice PP G1 Ready-led Committee का था इसमें इसने क्या बोला? That if the Governor withholds assent to a Bill indefinitely Such a course will not be consecutive with a decorous regard A Governor respected to the rules of the Constitutional Game The National Commission to review the working of the Constitution देखे क्या है Justice, BP, G1 Ready-led Committee ने साफ साफ क्या बोला? इनका एक पेपर था Institution of Governor Under the Constitution अगर एक Governor राज की सरकार दोरा पारित का ए Bill को proper तरीके से सही समय पे assent नहीं देता है या उसके उपर कोई action नहीं लेता है तो ये Governor की जो Office का decorum है उसको disturb करने वाली बात होगी उसको dishonor करने वाली बात होगी फिर जो National Commission to review the working of the Constitution NCRWC बनाया गया था अटल भीहरी बाचपेजी की तोरा 2000 में इसको लेकर लक्षमिकांद में एंड में बहुत बड़ा chapter है विलकुल महमत chapter है चारपा chapter के बरापर है तो उसमें भी ये बोला गया था कि भाई एक time limit होनी चाहिए चोकि लगबग आप कह सकते हो छे मेने की time limit हो गई जिसमें overall governor को decide करना पड़ेगा अगर उनके पास राजी की तरकार की तरफ से कोई मिलाता है कि हाँ वह इसको पारिद करना है या president की consideration के लिए इसको reserve करना है अब सवाल यह उड़ता है कि article 200 लाया ही क्यों गया constitution makers article 200 एक ऐसा article लेके क्यों आए जहां पर राजी की सरकार के लिए गए कानूनों के उपर governor कैसेंट लगेगा उसका simple reason यह था दोस्तों जब हमारा देश आजाद होगा था हमारे देशें बहुत सी sectionist tendencies थी बहुत सारे लोग अपना अपना इलाका लेके निकलना चाहते थे तो ऐसे cases में एक governor का एक राज में as a union representative रहना ज़रूरी था ताकि कोई राज अपने मन मताबी कुछ भी करता ना फिरे सरकारिया commission ने बहुत सारे state governments ने ये भी बोला था कि governor एक safety valve की तरह काम करता अगर राज जी की सरकार कुछ hienky-panky करने की कोशिश करेगी जब रदस्ती कुछ घड़ब्ड करने की कोशिश करेगी तो governor उसको check कर सकता है ठीक है? बट यहां पे और राज जी की सरकार ये तो hienky-panky करने ही पाई लेकिन governor ही घड़ब्ड करने लगा ये भी बोल रहा है जाए ठीक है सरकार्य कमिशन ने भी ये बोला था कि ठीक है भाई फेडरल उको सिस्टम को ठीक करने के लिए आप गवर्नर अपॉइंट कर रहो बट अगर गवर्नर इस प्रकार से काम करने लगे कि वो एक्जिस्टिंग प्रोसीजर को ठोड़ दे राज जी की सरकार में चुने गए अगर कोई बिल पास करा रहा है उनको रोके उसके लिए कोई टाइम लिमिट ना हो तो वो गरत होगा इसलिए सरकार कमिशन ने भी बोला कि एड्मिनिस्ट्रेटिव लॉग के अंदर किसी भी एड्मिनिस्ट्रेटिव सेंक्शन को देने में अगर आप अन्रीजनेबल बिना वज़य का डिले कर रहा हो तो वो रूल आफ लॉग को तोड़ने जैसी बात होगी और यहीं यहाँ पे हो रहा है अगर एक जज्जमेंट की यहाँ बात की जाए कैशम मेग चंद्र सिंग वर्सिस दो अन्रेबल स्पीकर मनीपूर लइशेडव एसेंबली 2020 का यह डिसीजन है एंटी डिफिक्शन लॉग को लेके इसमें यह बोला गया सुप्रीम कोट के दौरा के एंटी डिफिक्शन देखें एंटी डिफिक्शन क्या होता है कि भाई कोई पॉलिटिकल पार्टी का मेंबर पार्लेमेंट के अंदर यह स्टेट लेशलेचर के अंदर ओवरार पॉलिटिकल पार्टी की लीडर्शिप के अगेंस जाके कुछ काम करें तो उस case में anti-defection law लागू किया जा सकता है उसके उपर उस particular parlementarian को या फिर स्टेट लेश्टी डिस्विली के मेंबर को अपनी MLA या MP की कुरसी छोड़नी पड़ सकती है तो यह होता defection तो यह जो anti-defection law है anti-defection law में इस particular 2020 के judgment ने सुप्रीम कोट ने बोला कि speaker के action लेने का कोई time frame होना चाहिए मतलब मान लो कि BJP party या किसी Congress party के MP या MLA ने अपनी party के leadership के against कुछ किया उस case में उसके उपर अगर defection proceeding शुरू करनी है तो speaker को एक time limit में defection proceeding शुरू करनी चाहिए मतलब ऐसा नहीं है कि उसने गड़बड कि आज 2020 में और उसके खिलाफ आप action ले रहो 2023 में तो मतलब अगर defection हुआ है और किसी political party को लगता defection हुआ है तो वो political party समय भी recommendation दे speaker को और speaker एक time frame के अंदर उसके against defection proceeding शुरू करेगा तो NTP defection law में defection proceedings को शुरू करने के लिए time limit होनी चाहिए ये clear cut 2020 के cashm में उसी context में author compare करके बोल रहा है कि जब defection law के लिए time limit set up की गई है तो article 200 के अंदर भी time limit set up होनी चाहिए और ये time limit supreme court ही set up कर सकता है article 200 के अंदर governor को discretion देना कि कितने दिनों तक भी विल अपने पास रखे रहो उसके उपर action मत लो ये parliamentary है थो उसके इसाफ से बिलकुल भी set और fit नहीं बैठता फिर यहाँ पे queen range ये west minister system की बात करने लगी west minister system parliamentary system का उदा है दुनिया भर में overall जो parliamentary system west minister system adopt किया गया वो England के constitution system से adopt किया गया ठीक है ना भी उसी इसाफ से अगर आप देखो तो governor की duty ये है और all elected government की काम को मुश्किल करने लगे elected government दोरा पास किये गया बिल्स को pending रखे तो वो अपने आप में समीधान को तोड़ने वाली बात होगी ठीक है ना और ये allow नहीं होना चाहिए justice vr krishna अयर ने समचेर सिंग and ANR versus state of Punjab में पता है क्या बोला मतलब over all हमारे constitutional fathers में हमारे आने वाले successes के हाथ में command तो दे दी लेकिन उनको ये नहीं पता था कि आगे आने वाले समय में उनके directors को इतनी बुरी तरीके से abuse किया जाएगा परवर्ट तरीके से छोड़ा जाएगा मतलब over all आज के rate में जो गवर्नर्स गलत तरीके से एक्ट करते हैं अलग लग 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 राज्यों में वह गलत है अब इस कंटेक्स में कुछ लोग अभी की ruling party क्रिटसाइज करेंगे लेकिन आपको बता दो दोस्तों पिछले 30-40 साल की Indian democracy का record उठा के देख लिजे जबसे overall opposition ने बड़ी-बड़ी जब देखे शुरुआत में जब सरकार मनी दी Congress की तो ज़्यादा तर राज्यों में भी Congress थी और केंद में भी Congress थी धीरे धीरे आप देखो तो केंद में Congress रही कुछ राज्यों में regional parties आ गए तो जब opposition की political parties किसी एक particular स्टेटले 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 में नॉमिनट होने लगी तब governor का जो villain वाला रोल था यह घर के सामने आने लगा इसके बारे हम ने यहां पर बात की तो मतलब इस article का सार बेसिकली यही है कि governor के पास article 200 के अंदर एक time limit होनी चाहिए एक्ट करने के लिए governor उसको लेके खाली बैठा हुआ है यह नहीं चल पाएगा एक और article है fighting the meanness of online gambling more can be done to prevent people from falling player to misleading advertisement यह क्या चीज़ है भाई तो भाया Tamil Nadu prohibition of online gambling and regulation of online games bill इसके बारे में थोड़े दिर पहले मिलनाव को बताया था इस particular bill को भी अरन रवी साव अपने पास spending रखके बठे बिल तमिलनाडू की state assimilary से पास हो चुका है पहले इसका ordinance आया था ठीके ना भाई ordinance प्रोमलकेट किया गया था एक अक्टूबर को उसके बाद ordinance को भाई देखिए क्या ordinance छे हफते छे महीने और छे हफते चलता है technically इस ordinance को बिल में बदलने के लिए राज की सरकार को एक bill पारित करा था राज की सरकार ने बिल पारित किया गवर्नर पास एसेंट के लिए भीजा गवर्नर ने एसेंट नहीं दिया इसको अपने पास spending रख रखा है अब इस spending रखने के चलते हो गई है बिल हो गया लैप्स खतम हो गया बिल बात है वो ordinance था बिल में convert हुआ नहीं बिल बात में पास हो गया तो ठीक है और ओडिनेस तो लैप्स हो जाएगा ना ओडिनेस कितने दिन चलेगा छे महीने और छे अफ़ता अब ये एक ऐसा particular बिल था था कि कुछ बिल था जैसे नीट बिल हो गया नीट बिल आप कह सकते हो अपने आप में बहुत सारे देश के अलग-अलग हिस्सों के लोग बोलेंगे कि तमिल नाडू की सरकार का जो नीट का स्टेप हो करा था तो इस कंटेक्स्ट में ये जो particular बिल था online games बिल और online gambling को रोखने वाला ये अपने आप में एक ऐसा बिल है online games के अगेंस्ट बैन लगाया थे लेकि इस बैन को cancel कर दिया मद्रासाई कोडने अगस 2021 में online gaming के अगर आप बात करो तो online gaming को ban कर देना चाहिए उसी परकार से political party तमिल नाडू की पत्ताली मकल काची इसके president है अन्बू मामी रामदास इन्होंने भी ये बोला है कि article 162 के अंदर DMK रिजाई में राजी की सरकार जो तमिल नाडू की इसको एक order पास करना चाहिए executive order और online gambling को ban करना चाहिए हाला कि इस प्रकार कोई भी order अगर पास किया DMK की सरकार स्टालिन ने तो most public को मद्रास high court रोक देगा चूकि प्रॉपर बिल को IDMK के अगस 2021 से मद्रास high court ने रोका तो इस बर भी रोका जा सकता है अब इतनी urgency क्यों है तमिल नाडू के अंदर online gaming को ban करने की देखे simple है तमिल नाडू के अंदर deaths by suicide बढ़ रही है और इन deaths by suicide का reason है online gambling offline gambling reason नहीं है पिछले डेड़ सालों में 32 लोगों की जान गई है suicide से एक murder का भी case है और कोई भी यहाँ पे murder या suicide offline gaming के वज़े से नहीं हुआ सब online gaming के वज़े से वो रहा है तो online gaming इस समय पे अपने आपिक minutes बन के उभर रहा है बात में समझ नहीं है डर नहीं लगा suicide कर लिए इस पर आपके एक दो case निकल गया है इस context में आरन रवी की उपर pressure पड़ा आरन रवी तमिल नाड़ो के law minister S. Ray Chupati से मिले E. Gaming Federation के representative से मिले आप जो electronic gaming वाले हैं वो तो क्या बोलेंगे वो बोलेंगे हमारे games तो सही है जैसे for example जो bill pass किया जा रहा है कौन से bill की बात कर रहा हूँ मैं याद रखेगा तमिल नाड़ो prohibition of online gambling and regulation of online games bill इसमें रमी और poker जैसे games को भी ban कर दिया गया अब जब इसको ban किया जा रहा है तो ये जो particular लोग है ये गेमिंग फेडरेशन वाले वो आरन रवी साफ से बोल रहा है कि साहब ये तो games of skill है ठीक है ये games of chance नहीं है तो ये game of skill आप कैसे ban कर सकते हो ये तो bill ही unconstitutional है आपका तो आरन रवी के सामने जो industry representatives है ये गेमिंग के वो बोल रहा है कि सारी ये तो games of skill है games of skill को ban करना unconstitutional है रेजुपती जो कि law minister ने तमिलाड़ो कि वो बोलना कुछ unconstitutional नहीं इस अपने फायदा करने के लिए आरन रवी साहब बोल रहे है कि हमें थोड़ा सामय चाहिए हम आपके bill के उपर decision लेंगे in the meantime ये बोला जा रहा है कि messages, advertisements with related to online gaming ये बहुत देजी से पढ़ते जा रहे है इनको रोकने की सरुत है अभी इनको रोकने के लिए कुछ और legal provisions को invoke किया जा सकता है जैसे consumer activist है M.Soma Sundaram इन्होंने बोला है कि body है Central Consumer Protection Authority इसको 6 मेने पहले किया गयता है इस particular body का काम है false और misleading advertisements को रोकना गंदे ads को और endorsements को रोकना ठीक ना तो कोई बेग्रीर परसन CCPA के पास जा सकता है उसको बता सकता है कि online gaming के respect में advertisement गलत है अगर CCPA को गलत लगेगा तो advertisement दो बैन हो गई होगा advertisement पर publish करने वाले के उपर भी penalty पड़ेगी अगर consumer protection act के section 21 की बात करो तो CCPA 10 लाग तक की penalty माँख सकता है manufacturers, advertisers और endorsers के उपर 10 लाग ठीक है अच्छा का सामाट है पहली penalty के बात अगर आप subsequent penalty करते हो तो CCPA आपके उपर 50 लाग तक का find डाल सकता है और उसके बाद और violation करते हो तो 3 साल तक की आपकी सजा भी हो सकती पहले एक साल तक की सजा होगी उसका 3 साल तक की सजा होगी तो कहीं न कहीं है जो online से जिनको आज की date में e-commerce भी बोला जाता है देखे online gaming को लेके बहुत सारे लोगों को तो हम बैन नहीं कर सकते है AIA DMK ने इसको बैन कराने के उलड़ी कोशिश की देखे मिलाडू में अधरा साई कोट ने रोग दिये यहाँ पर अभी के लिए फिर से DMK पार्टी ने बिल पास किया है बिल पेंडिंग है आरन रभी के साथ आरन रभी साथ जो तक सकी ओपर डिसिजन नहीं लेते तब तक कुछ consumer right activist बोल रहे हैं कि पहुंच जो किस के पास CCPA के पास CCPA Central Consumer Protection Authority जो कि according to section 21 of the Consumer Protection Act तुम्हारी मदद कर सकती है अगर कोई misleading advertisement हो इसको रोग सकती है misleading advertisement publish करने वाले को पर fine मार सकती है वगरा वगरा ठीक है मैं तो यह article आप साथ discuss के जितना detail में हो रहा है दोस्तों उतना discuss कर रहा हूँ आई हो मज़ा आ रहा हूँ और आखरी article आज़का article Forest Rights and Heritage Convention क्या बात की जारी है 2012 में UNESCO ने इंडिया के अंदर bio diversity के respect में western guards में 39 areas को critical declare कि है मतलब bio diversity के respect में UNESCO के हिसाब से 2012 में इंडिया में western guards में 39 critical areas थे 39 में से 10 तो करनाटका में थे और बहुत सारी इन इलाग के इसको world heritage side में declare किया है UNESCO ने अब देखे जब आप world heritage side declare होते वैसे तो देखो protected areas जो इंडिया गया है उसमें क्या क्या आते है national parks आगी wildlife century आगी resort forest आगी by square protected areas है इसके एक step आगे चले गया तो भाई ये UNESCO ने world heritage side का आपको दर्चा दे दिया अब इन जगों पे रहता कौन है schedule caste के लोट forest tellers जिसमें schedule tribes भी पाय जाते है कुछ minority community के लोग है इस प्रकार के protected areas में जो आज की डिव में UNESCO के heritage sites भी बन गई अब कुछ problem है दोस्तों आसम इनके heritage side बनने से या उससे पहले जब ये protected areas भी थे एक issue था issue ये था आपने forest right act के बारे में सुनाओग forest right act 2006 इस forest right act 2006 के अंदर थोड़ी बहुत जमीन एक forest dollar को दी जानी चाहिए technically और legally वो जमीन की जो upper ceiling है वो है 4 hectare तक की जमीन overall एक particular former forest dollar को मिल सकती है ठीक है भाई एक एकर बड़ावर होता है point 4 hectare तो 4 hectare हो जागा 1.6 तो 1.6 एकर तक की जमीन technically एक farmer own कर सकता है ओके जड़ातर जो forest dollar हैं हमारे देश की forest में वो एक एकर से कम का इलाका ही claim करते हैं लेकिन बहुत जारे लोगों के claim reject कर दी जाते है traditional forest dollar से claim ST से दूगने reject की जाते है मतलब forest right act 2006 के अंदर ये जो forest में रहने वाले लोग है ये regularly सरकार के पास जाते हैं और उनसे बोलते हैं कि साब हमें इतनी जमीन दे दो FRA के अंदर हमारा दीकार है लेकिन ये claim reject कर देती सरकार ऐसा वाधारी सरकार क्यों reject कर रही fresh encroachments मतलब सरकार का बोलना है कि ये लोग traditionally यहाँ पे नहीं लिख रहे हैं ये जो land ये claim कर रहे हैं के नहीं है तो हम इसको नहीं दे सकते दूसरी जो land claim कर रहे हैं ये पैसारी भूमी है नहीं वेस्ट लेंड है फॉरस्ट लेंड है ये basically protected forest का लेंड नहीं है इसलिए हम इसको लेंड नहीं दे सकते फिर कई वर क्या होता है कि एक ही family की बहुत सारे members एकदम से simultaneously application डाल देते हैं तो forest वाले बोलते हैं कि एक ही family की member अलग-अलग application डालके ज़्यादा इलागा अपने पास कीशना चाहरे है ये हम नहीं दे सकते कुछ लोग इस बात का proof नहीं दे पाते कि वो पिछले 75 सालों से इन ही जंगलों में रह रह रहे है तो इन सब बहुत सी वजहों से overall forest right act 2006 के अंदर जो due अधिकार है नोगों का जमीन का वो इनको मिल नहीं बात है और इसमें STs और जो forest dwellers है न वो बहुत ज़्यादा आपके हैलो affected है regular basis पे ये परेशान है आप अब जब world heritage site का दरजा मिला इन जगहों को तो चीज़ें positive होनी जाए कोई चीज़ें positive भी होनी जिसे illegal tree planning बहुत हद तक रोग गई है लेकिन भात यह है दोस्तों कि जो forest dwellers है ना उनकी तो पूरी movement ही यहाँ पे block कर दी है जो भी eco sensitive zone में और world heritage site वाले जगह में जो लोग आ रही है न वहाँ पे severe restrictions entry पे जो लोग पहले ही निलाकों में रहा करते हैं तो उनको वहाँ पे घुसनी नहीं दिया जा रहा है यह लग बात है कि developmental activities जैसे road repair वगरा होगई यह भी बंद हो गई है किसी प्रकार का इतना excessive restriction लगाने की ज़रोत नहीं खासकर उन लोगों के लिए जो कि कई सालों से यहाँ पे रह रह रहा है प्लस और और intensive land utilization के चलते animal insurgency है पहले और और देखो तो जो forest dwellers थे ना इनके अलाकों में बहुत ज़दा monkeys औ स्नेक्स नहीं आते थे लेगिन चुकि urban expansion हो रहा है तो आफस पास की periphery में जो habitat था वो कम हो रहा है तो आफस पास की जंगली जानवर जैसे की monkey snakes वो core forest लाके में घुस रहे हैं जहाँ पे traditional hunter gatherers और आप कहलो forest dollars रहा करते थे प्लस villages के पास जो forest है forest के पास जो villages है वहाँ पे livestock own करना भी मुश्किल है मतब भीड़ बक्रिय जानवर पालना मुश्किल है चुकि आफस पास जो शिकारी हों बहुत गुमते रहते प्लस ये भी बोरा जा रहा है कि जहाँ जहाँ पे irrigation project चलाए गया तो basically अगर आप देखो तो FRA की जो facility थी जो due right था लोगों का वो उनको technically मिल नहीं रहा है और अगर आप देखो तो कुछ जग़ों पे लोग settled है FRA के अंदर अब वहाँ पे लोग क्या कर रहे हैं बहुत सरे बड़े बड़े इंडस्टिलिस और सरकार resettlement का package दे रही कि अब यहां से निगल के दूसरी जगा चले जाओ अमाल लो एक PC particular FRA वाले गाउं में 80 लोग रहते हैं उसमें 30-40 लोग सरकार कर री settlement लेके बाहर जाने को तयार है लेकिन बाकी 30-40 लोग तयार नहीं forest थे, protected forest थे, आज वो word heritage sites बन गही है जरूरी यह है कि वहाँ पर gram सभा की importance लोगों की movement को ज़दा ब्लॉग ना किया जाए वहाँ की जो bio-diversity conservation कर रही है, अलग-अलग agencies वो local लोगों के साथ मिल के करें, इनके ओपर स्पेशल ध्यान दिया जाए, यह forest dollars हमारे लिए, इतने important है, fertilizer के use नहीं होना चाहिए, इन जग़ों पर mobile phones के use नहीं होना चाहिए, एक suitable package होना चाहिए लेकिन sustainable तरीके समापर traditionally कई सारों से रहने वाले forest dollars वो तो एक basic amount of resources use कर सकते हैं, उनको तो आप बिल्कुल अलग नहीं कर सकते हो, यह जो forest बरबाद हो रहे हैं, वो modern humans के anthropologic activity के वरे से बरबाद हो उसके चलते indigenous community, forest dwellers, STs, SCs के राइट, आप क्यों पूछ रहे हो, छीन रहे हो, यह गलत है, तो यह थाज का एड़र दुस्क्रिशन दोस्तों, आपको मज़ा है, थैंकियो फॉर वाचिंग, ज़ादा सजादा लोगा लेक्षिर शुय कर देना, अपनी उपट नीचे कम रफ संदी के जाना, Instagram, Instagram, Facebook, लाटे रहा हो, जाएट, आपको आपको मज़ा है, थैंकियो फॉर वाचिंग, सजादा लोगा लेक्शिर शुय कर दे